आप देख रहे हैं News Today NT24, खबर सबसे पहले।
गहमर थाने में दी गई तहरीर के अनुसार पीड़िता अंजुम खान ने आरोप लगाया कि उसकी शादी बीते 12 अक्टूबर 2012 को मुस्लिम रीति रिवाज के साथ जुबेर खान निवासी जबुरना थाना दिलदार नगर से हुई थी। शादी के कुछ दिन बाद ही पति जुबेर खान व ननद दहेज के लिए प्रताड़ना शुरू कर दी। इस बात की जानकारी उन्होंने अपने परिजनों के साथ पुलिस को दी। पुलिस के हस्तक्षेप एवं कुछ मानिंद लोगों के बीच बचाव से किसी तरह मामला शांत कराया गया, लेकिन एक वर्ष बाद फिर पति एवं ससुराल द्वारा दहेज के लिए प्रताड़ना शुरू कर दी गई। विवाहिता ने बताया कि ससुराल पक्ष द्वारा पचास हजार रुपये व होंडा बाइक, इन्वर्टर न लाने पर दूसरी शादी करने की भी धमकी दी जा रही है। आए दिन मारने पीटने की घटना तो आम हो गई है। पीड़िता ने आरोप लगाया कि बीते तेरह जुलाई को ससुराल पक्ष के लोगों ने घर से बाहर निकाल दिया। उन्होंने पुलिस को तहरीर देते हुए मदद की गुहार लगाई है। गाजीपुर से नसीम खान की रिपोर्ट।